नमस्कार, F&O की पाठशाला में आपका स्वागत है। मैं हूं मानसी दवे और वायदा बाजार की एबीसीडी में हमारे साथ है जी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी जी। अनिल जी, delta हम समझ रहे हैं, लेकिन delta की वैल्यू में कॉल और पुट ये अलग-अलग होते हैं, क्या होता है, किस तरह से कैलकुलेट होता है?
हम्म। पहली बात तो थोड़ा सा पीछे से ले जाऊं, हम समझ रहे हैं ग्रीक्स, पांच तरह के ग्रीक्स जो हमें समझने हैं, उसकी शुरुआत हमने की है delta से।
जी।
और delta वो है अगर आपने किसी इंडेक्स का ऑप्शन खरीदा हुआ है या बेचा हुआ है या किसी stock के ऑप्शन में ट्रेड किया है, stock की या इंडेक्स की प्राइस में जो बदलाव होता है उस बदलाव के सामने ऑप्शन के भाव में कितना बदलाव होना चाहिए, यह है delta.
हम्म। हम्म। जी। हाँ।
अब ऑप्शन दो तरह के होते हैं, कॉल ऑप्शन और Put option.
कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन।
पहले कॉल ऑप्शन की बात करें।
जी।
कॉल ऑप्शन का डेटा हमेशा delta हमेशा पॉजिटिव होता है, जीरो से वन ये उसकी प्राइस रेंज है।
ठीक है। हम्म।
जीरो होगा मिनिमम, एक होगा हाईएस्ट। किसी भी कॉल ऑप्शन का delta. एट द मनी ग्यारह हजार पांच सौ की निफ्टी चल रही है और ग्यारह हजार पांच सौ का ही अगर आपने कोई कॉल ऑप्शन ट्रेड किया है तो उसका delta होगा हाफ, आधा।
हम्म। ठीक है।
इसका मतलब क्या कि अगर निफ्टी एक पॉइंट ऊपर या नीचे हुआ और आपके पास एट द मनी ऑप्शन है, खरीदा हुआ या बेचा हुआ, तो आपके उस ऑप्शन का भाव आधा पॉइंट ऊपर या नीचे होगा। क्लियर है
ठीक है। और ये एट द मनी में
भाई? देखिए सिंपल, एट द मनी समझिए आपने ग्यारह हजार पांच सौ का कॉल ऑप्शन खरीदा हुआ है, ठीक है, एट द मनी है, उस वही भाव चल रहा है, आपने वो कॉल ऑप्शन ले लिया समझिए पचास रुपए में, ठीक है।
जी। हम्म।
अब अगर दस पॉइंट आगे बढ़ा, कुछ ज्यादा ही आगे बढ़ गया <laughs> अगर दस पॉइंट कोई आगे बढ़ा निफ्टी, तो चूंकि delta हाफ है तो ऑप्शन का भाव पांच पॉइंट बढ़ेगा,
हाँ, ठीक है।
ठीक है,
तो ये तो एट द मनी का हुआ।
एट द मनी का हो गया। इन द मनी और खासतौर से deep in the money,
Okay,
वो जो ऑप्शन है उनका delta होगा एक। डीप इन द मनी क्या हो गया, समझिए ग्यारह चार सौ, ग्यारह तीन सौ का कॉल ऑप्शन है और ग्यारह पाँच सौ निफ्टी ऑलरेडी चल रही है, तो ये call option deep in the money हो गया।
deep in the money.
तो इस केस में क्या होता है, जाहिर सी बात है आपने ग्यारह तीन सौ का कॉल ऑप्शन खरीदा हुआ है, अब जितना बढ़ेगा तो delta के साथ delta भी उसका एक हो जाएगा, लेकिन जितने पॉइंट निफ्टी बढ़ेगा उतने ही पॉइंट
हम्म।
आपके ऑप्शन का दाम भी बढ़ेगा।
हम्म।
और deep out of the money, समझिए आपने ग्यारह हज़ार पाँच सौ चल रहा है, आपने ग्यारह हज़ार आठ सौ, बारह हज़ार का कोई कॉल ऑप्शन खरीद लिया, तो उसका होता है लगभग लगभग जीरो के आसपास।
हम्म। Deep out of the money का।
हाँ, अब ग्यारह पाँच सौ अभी निफ्टी चल रही है, आपने बारह हज़ार का कॉल ऑप्शन खरीद लिया, वो दो तीन सौ पॉइंट बढ़ भी गया निफ्टी, तब भी वो हिलेगा भी नहीं, बहुत कम बढ़ेगा, क्योंकि वो बहुत दूर का कॉल ऑप्शन है। तो ये जीरो से लेकर वन के बीच में कॉल ऑप्शन में डेटा रेंज करता है। कॉल ऑप्शन का डेटा delta हमेशा पॉजिटिव होता है।
ठीक है,
क्लियर हुआ? थोड़ा कंफ्यूजन है।
नहीं, call option in the money का always one, deep out of
one simple है, in the money call option है, जितना निफ्टी मूव करेगा उतना ही ऑप्शन का भाव भी मूव करेगा।
ठीक है, फिर हाँ, deep out of the money is zero.
आसान है अभी। हाँ, deep out the money, out of the money का जीरो के आसपास होता है। भले ही निफ्टी मूव करे ऊपर या नीचे, वो नहीं के बराबर मूव करेगा। समझिए ग्यारह पाँच सौ चल रहा है और आपका ग्यारह हज़ार आठ सौ, नौ सौ, बारह हज़ार का कॉल ऑप्शन है, तो कौन सा अभी का अभी बढ़ जाने वाला है वो, है ना।
हम्म,
पचास पॉइंट निफ्टी बढ़ भी गई तो अभी बारह हज़ार के ऑप्शन में वक्त लगेगा जब तक आप उसके नज़दीक ना पहुंचे ना।
ठीक है, हाँ,
तो ये है आपका कॉल ऑप्शन का delta point five half.
और एट द मनी का point, point five, always point five.
हाँ हाँ। अब इसमें एक चीज़ और है, जैसे जैसे भाव बढ़ेगा, सपोज ग्यारह पाँच सौ at the money call option का delta आधा है, निफ्टी बढ़ गया सौ पॉइंट ऊपर हो गया, तो फिर आप ग्यारह छः सौ हो गया एट द मनी।
ठीक है, हाँ, यस,
तो ऐसे वो हर वक्त चेंज होता रहता है,
ठीक है।
है ना। आप समझ गए,
और उसके साथ फ्लेक्सिबली आपको ये समझना है किस तरह से होगा।
समझना पड़ेगा।
तो ये तो कॉल ऑप्शन की बात हुई।
ये कॉल ऑप्शन, हाँ कॉल की हुई बिल्कुल,
हाँ, फिर पुट, तो पुट ऑप्शन में
पुट ऑप्शन में बिल्कुल उल्टा कर दीजिए। एक, एक चीज बड़ी आसान है ऑप्शन के मामले में, एक बड़ा आसान है,
मुझे लगा ही था ये रिवर्स। अब, अब, अब तक इतने क्लास के बाद मैं समझ चुकी कि कॉल के बाद जब पुट आप पूछते हैं या बोलते नहीं तो उल्टा ही कर दो, ऐसा ही है।
उल्टा कर दो एकदम, मतलब एक ही चीज समझना है।
लेकिन वो फिर भी उल्टा करना इतना आसान नहीं होता है।
<laughs> ये बात सही, लेकिन देखिए पुट ऑप्शन में क्या है, पुट ऑप्शन का delta, जब कॉल ऑप्शन का delta जीरो से वन चलता है तो पुट का जीरो से माइनस वन, हाँ
हाँ, अच्छा, जीरो से वन तो उसका जीरो से माइनस वन पुट का, ठीक है,
एट द मनी पुट है तो उसका delta क्या होगा, माइनस हाफ.
ओके। और आउट ऑफ द मनी है तो वो तो जीरो है,
Out of the money put option है जीरो,
तो जीरो कॉल और put,
deep in the money put option है तो माइनस वन, सिंपल है,
ठीक है। तो कॉल का जब इन द मनी वन है तो पुट का माइनस वन है, रिवर्स।
सिंपल। ग्यारह हजार, अब मैं एग्जांपल दे दूं, ग्यारह हजार पाँच सौ निफ्टी चल रहा है,
हम्म,
At the money put option का delta है माइनस हाफ़,
ठीक है।
ठीक है। सपोज निफ्टी गिरता है 20 पॉइंट, तो आपके ऑप्शन का दाम 10 पॉइंट से बदलेगा,
हम्म।
10 पॉइंट बढ़ेगा क्योंकि नीचे जा रहा है।
हाँ।
और अगर ऊपर चला जाता है 20 पॉइंट निफ्टी, तो आपके ऑप्शन का दाम 10 पॉइंट कम होगा।
कम होगा, घटेगा।
ये हो गया आपका at the money put option.
ठीक है।
Out of the money क्या है? जीरो।
जी।
और समझिए ग्यारह पाँच सौ निफ्टी चल रहा है और आउट ऑफ द मनी आपका पुट ऑप्शन हो गया समझो ग्यारह हजार का, तो सौ दो सौ पॉइंट निफ्टी गिर भी जाए, वैसे निफ्टी गिरा तो पुट ऑप्शन वालों को फायदा होना चाहिए, लेकिन आउट ऑफ द मनी का जीरो है।
जी। हम्म।
जैसे बारह हजार के कॉल ऑप्शन में जल्दी से बदलाव नहीं होता जब ग्यारह पाँच सौ का निफ्टी चल रहा है, ठीक उसी तरह से ग्यारह पाँच सौ से पुट निफ्टी गिर भी जाए तो ग्यारह हजार के पुट ऑप्शन में भी ज्यादा बदलाव नहीं होगा।
जी। अच्छा, मतलब जीरो की तरह ही।
जीरो, हाँ जीरो बहुत मुश्किल से हिलेगा वो।
अच्छा।
और इन द मनी तुरंत एक्शन।
हम्म।
इन द मनी क्या हुआ आपने, हाँ तो हाँ तो उसमें आपको माइनस वन तुरंत से भाव में बदलाव होता जाएगा।
वन है तो माइनस।
और जितना डीप इन द मनी है उतना भाव में एकदम वन ऑन वन कोरिलेशन है,
हम्म।
क्योंकि इन द मनी होने में सिंपल चीज है कि आप एक तरह से ट्रेड फ्यूचर्स में ही कर रहे हो। इन द मनी ऑप्शन में ट्रेड करने का मतलब एक तरह से फ्यूचर में ट्रेड करना है। अब भाई जैसे ग्यारह पाँच सौ चल रहा है निफ्टी और कोई ग्यारह हजार तीन सौ का कॉल ऑप्शन खरीदता है, in the money call option है, या ग्यारह पाँच सौ निफ्टी चल रहा है, कोई ग्यारह सात सौ का पुट ऑप्शन खरीद रहा है, तो in the money put option है। तो जब in the money put option आप कर रहे हो ट्रेड या in the money call option trade कर रहे हो, तो इसका मतलब क्लियर कट है कि जैसे ही निफ्टी में कोई भी बदलाव होगा आपका प्रॉफिट और लॉस शुरू हो ही जाता है तुरंत प्रभाव से।
बिल्कुल। हम्म। जी।
तो इन द मनी में तो आपको पूरा का पूरा बेनिफिट मिलेगा, या तो प्लस वन होगा कॉल ऑप्शन के केस में, इधर माइनस वन होगा, ठीक है।
हम्म।
तो इन सेम सेम फॉर्मूला है।
इससे ना मतलब अभी मैं बैठ के देखूँगी और फिर मैं एक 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 करके लिख लूँगी ताकि इसे भूले नहीं हम।
हाँ, ये थोड़ी सी एडवांस स्टडी है और समझना चाहिए, देखिए कोशिश करनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
आ, अगर आपको एक अच्छा ऑप्शन ट्रेडर बनना है तो, और मैं बताऊं आपको कि दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ अच्छा ऑप्शन ट्रेडर बन के कमा रहे हैं, और इसलिए कर रहे हैं वो कि अनाप शनाप कमाई भले ना हो, लेकिन ऑप्शंस अगर आपने ढंग से समझ लिए और, और आपने ट्रेड करना शुरू किया बिना रिस्क वाली, ऑलमोस्ट जीरो रिस्क से आप ऑप्शन में पैसा बना सकते हो।
कमा रहे हैं तरीके से।
दिमाग लगाना पड़ेगा बस आपको।
चलो, तो मज़ा तो आ रहा है ऐसे समझने में।
हाँ,
और अगली भी क्लासेस हैं, जुड़ेंगे
गामा, थेटा, वेगा, रो, चार इंटरेस्टिंग चीजें और हैं हमारे पास।
रो, तो हम जुड़ेंगे आपके साथ, आप भी रहिए हमारे साथ। नमस्कार।